Is your skin itching, acting weird या फिर कुछ अलग तरह के सेंसेशंस आपको स्किन में हो रहे हैं, या फिर आपको लग रहा है कि कुछ ऐसे सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं जो पहले नहीं थे। अगर इस तरह का कोई भी लक्षण आपको दिखाई दे रहा है तो संभल जाइए, क्योंकि ये skin infection हो सकता है। आज कॉल फॉर केयर में हम बात करेंगे अलग-अलग तरह के skin infections के बारे में और जानेंगे क्या होते हैं इसके कॉजेज़, क्या प्रिकॉशंस हो सकते हैं और अगर आपको किसी भी तरह का skin infection हो गया है तो क्या उसकी आसान आयुर्वेदिक उपचार हो सकता है। और इसके लिए हमारे साथ है हमारे expert doctor Rakhi Mehra ji. Doctor Rakhi, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
ओम नमो धन्वंतराय।
आज बात कर रहे हैं स्किन की, मेरे ख्याल से शरीर की सबसे इम्पोर्टेंट चीज।
बिल्कुल शुरुआत की जाती है। जी हाँ, बिल्कुल ठीक कहा कि जैसा आपको यदि चाहिए रंग रूप कांति और निखार, रंग रूप कांति और निखार तो कर लिए अप, करिए अपना सा, अपना सपना साकार। किस तरह? लाइए अपने आप में निखार और अपनाइए आयुर्वेद को हजार बार। जी हाँ, आयुर्वेद के ज़रिए आप किस तरह से खूबसूरत और सौंदर्य के साथ साथ अपने को स्वस्थ रख सकते हैं, अपनी स्किन को तरोताज़ा रख सकते हैं, ये अपनाने की ज़रूरत है और हम हमेशा इस बारे में बताते रहते हैं। लेकिन आज जो इन्फेक्शन हम जो कह रहे हैं, स्किन का इन्फेक्शन क्या है?
जी।
बेसिकली यदि कहीं सूजन है, कहीं दाग धब्बे हैं, पक गया है, कोई संक्रमण फैल गया है, तो संक्रमण से बचना है। और ये संक्रमण भी कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे कि बैक्टीरियल है, फंगल है, इनफैक्ट वायरल है और आपके इसके अलावा भी कोई संक्रमण है तो ज़रूर एक बार ये भी जान लें कि कहीं ये पैरासिटिक तो नहीं है, ये कारण क्या है और इलाज उसके हिसाब से कर लिया जाए।
जी। जी। तो कारण जानना बहुत ज़रूरी है। स्किन इन्फेक्शंस की जब भी बात करते हैं, बहुत अलग-अलग तरह के स्किन इन्फेक्शंस होते हैं, उनके कारण भी बहुत अलग होते हैं और उसी तरीके से उनका इलाज, उनकी जो रेमेडीज़ हैं वो भी डिफरेंट होती हैं। बहुत ज़रूरी है पहले डायग्नोज हो कि आपको प्रॉब्लम क्या है। अभी राजेंद्र जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी राजेंद्र जी बताइए।
आ, मैडम नमस्कार जी। आ, आ, मुझे चार पाँच साल से यानी कहते हैं यानी कि बॉडी में ना खाना खा के या बगैर खाना खाए ए, क्या कहते हैं लाल से यानी कि ऐसे ए, मतलब चमड़ी टाइप हो जाती है कई जगह के कभी पेट पे कभी पेट पे ज़्यादा होती है मतलब टांगों पे भी होती है ऐसी बात खारिश टाइप की थोड़ी सी होती है।
नमस्कार। जी।
तो मैं ए, चार पाँच साल से एलेग्रा वन एट्टी ले रहा हूँ।
जी।
पहले पूरी लेता था फिर यानी कि मैंने हाफ कर दी थी। लेकिन मुझे आराम नहीं मिलता यानी मुझे डेली एक हाफ टैबलेट यानी कि ज़रूर लेनी पड़ती है किसी भी समय चाहे।
जी।
तो मैं यानी कि कोशिश करता हूँ इसको खाना खा के यानी कि ले लूँ ठीक है ना?
जी। जी।
लेकिन ये मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा रही यानी पता नहीं किस वजह से है क्या कारण है तो थोड़ा सा यानी स्पष्ट।
बिल्कुल राजेंद्र जी, आपका सवाल हम समझ गए हैं, प्रॉब्लम भी समझ गए हैं। क्या हो सकता है इनका सोल्यूशन, क्योंकि 4-5 साल से ये प्रॉब्लम परसिस्ट कर रही है।
आ, ठीक है, आपको किसी चीज़ से एलर्जी है, ख़ासतौर से फूड प्रोडक्ट से और एग्रीवेट हो रही है, आपको जो टैबलेट दी है आप बिल्कुल नियम से खा रहे हैं, लेकिन एक और सलाह है कि वो आयुर्वेद का इलाज भी कर लें। गुड़ुची घनवटी एक गोली सुबह एक गोली शाम, हरिद्रा खंड 500 मिलीग्राम की मात्रा में सुबह शाम लीजिए, देखिए कितना फ़र्क पड़ता है।
तो जो आप इलाज कर रहे हैं उसको कंटिन्यू कीजिए, साथ में अगर आप ये आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी शामिल कर लेंगे तो आपको और भी ज़्यादा फ़ायदा पहुंचेगा और भी ज़्यादा आराम मिलेगा। अभी पूजा जी हमारे साथ जुड़ गई हैं, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी पूजा जी बताइए।
Hello good afternoon doctor.
Hello,
Very good afternoon to you.
Doctor साहब मेरे को एक तो वो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है ट्रिग्लिसराइड्स टू वन ज़ीरो और दूसरा मेरा वेरिकोस वेन्स है जो अभी स्किन के अंदर ही है धागे की तरह फूलती नहीं है।
हम्म हम्म
और तीसरा मेरे को थायराइड अभी मैंने चेक कराया वो बॉर्डर लाइन से अभी नीचे ही है क्रॉस नहीं किया पर उसके आसपास है तो प्लीज़ इन तीनों का ट्रीटमेंट बता दीजिए।
बिल्कुल।
जी पूजा जी को तीन तकलीफ है, सबसे पहले पहली तकलीफ से शुरू करते हैं।
तीनों तीनों चीज़ों का यदि मैं कंबाइन आपको ट्रीटमेंट बता देती हूँ और दवाइयाँ लिखने के लिए बोलती हूँ तो आप लिखना शुरू करें। नंबर वन आरोग्यवर्धिनी वटी, आरोग्यवर्धिनी वटी एक गोली सुबह एक गोली शाम। साथ ही आप लेंगी कैशोर गुगलू, कैशोर गुगलू की दो गोली सुबह दो गोली शाम। किसके साथ लेना है? ये दोनों गोलियां आपको मंजिष्ठादि क्वाथ के साथ, मंजिष्ठादि काढ़े के साथ लेना है। ध्यान रखें कि सुबह शाम का की वॉक ज़रूर करें, आपको स्वेलिंग है उसमें भी कमी होगी और थोड़ा सा हम हमेशा कहते हैं ना नींद का पूरा होना बहुत ज़रूरी है स्किन के लिए भी और तमाम सेहत के लिए भी।
जी, तो बहुत ज़रूरी है कि दवाइयों के साथ, इलाज के साथ-साथ अपने रूटीन में आप एक्सरसाइज को, वॉक को भी शामिल करें और नींद पूरी लेने की कोशिश करें। Doctor Rakhi, skin infections क्योंकि अब बरसात का मौसम है, बहुत तेज़ी से फैलते हैं, फंगल इन्फेक्शन ख़ास तौर पर परसिस्ट करते हैं या आगे बढ़ जाते हैं, तो क्या कौन-कौन से इन्फेक्शन होते हैं जो हो जाते हैं और कैसे उनसे बचा जा सकता है?
हम्म। देखिए, जैसा हमने बताया कि इन्फेक्शन के कई प्रकार हो सकते हैं।
जी।
यदि इन्फ्लेमेशन हो रहा है, सूजन हो रहा है, डर्मेटाइटिस आ गया है, वजह जानना ज़रूरी है कि ये वायरल है, वायरल कोई इन्फेक्शन हो गया है जैसे, या फिर बैक्टीरियल है, या फिर बैक्टीरिया में भी अलग-अलग टाइप के बैक्टीरियाज हैं, स्टेफिलोकोकस है, स्ट्रेप्टोकोकाई है, या फिर आपका फंगल है।
जी। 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 जी।
तो इन्फेक्शन पैरासिटिक है। ये इन्फेक्शन जानने के बाद उपाय तो एक करना बनता है कि बरसात आ गई है, आप देखिए नेचर में हर तरफ हरियाली है, हर तरफ एक ह्यूमिडिटी है, तो जो भी ये माइक्रोब्स होते हैं वो ह्यूमिड में ग्रो करते हैं।
जी।
तो नंबर वन सॉल्यूशन क्या हो सकता है कि स्किन को ड्राई रखना। ड्राई रखने के लिए बेहद ज़रूरी है पर्सपिरेशन प्रॉपर हो, ब्लॉकेज ना हो। तो नहाना तो बहुत ज़रूरी है। और नहाने के साथ एक बात मैं सभी घर में जो भी लोग पुरानी चीज़ें इस्तेमाल करते रहते हैं, ख़ासतौर से टॉवल नहीं धोते, ये टॉवल वगैरह कपड़े वपड़ों की आप लोगों को बहुत जानकारी होती क्यों, लेकिन जानकारी है कि बाथरूम का वो मैट जिस पे खड़े होके आप नहाते हो, बाथरूम का वो ब्रश जिससे कितने सालों से रगड़े जा रहे हो, क्या इनको चेंज नहीं करना चाहिए?
जी। जी। हम्म।
हर चीज़ में कहीं ना कहीं माइक्रोब्स होते हैं और इस इस सीज़न में यदि आप स्किन के ऊपर अप्लाई करते हो, ख़ास तौर से फॉर एग्जांपल टूथब्रश टूथब्रश भी आपको चेंज फ्रिक्वेंटली करना चाहिए क्योंकि हर चीज़ की एक एक्सपायरी डेट होती है, लेकिन हम भारतीय लोग उसको खींच चले जाते हैं।
जी। जी। तो बहुत ज़रूरी है जी, बहुत ज़रूरी है जो प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल हो रहा है।
तो जब साई साफ सफाई रखें ख़ास तौर से, और नीम की पत्ती देखिए कितनी मिल रही है, उसका पानी से ज़रूर नहाएं।
हम्म।
कितना अच्छा उपाय बताया।
जी, तो नीम की पत्तियों के पानी से नहाना बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पर इस मौसम में। और साथ में ये भी ज़रूरी है कि जो चीज़ें बहुत पुरानी हो गई हैं उसको आप रिप्लेस कर दीजिए, बहुत ज़रूरी है। हाइजीन का, पर्सनल हाइजीन का पूरा पूरा ध्यान रखिए। अभी अनुराधा जी हमारे साथ जुड़ गई हैं रांची से, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी अनुराधा जी बताइए। लगता है अनुराधा जी से हमारा संपर्क नहीं हो पाया। गणेश जी से बात करते हैं। जी गणेश जी बताइए।
नमस्ते मैडम।
नमस्कार, अपना सवाल पूछिए।
मैडम मेरा सवाल ये है मेरे मेरे वाइफ की स्किन पे कभी कभी जो है ना काले काले धब्बे टाइप के दिखते हैं।
जी। जी।
तो कभी कभी पेट में हो जाता है, कभी पैरों में हो जाता है, कभी हाथों में हो जाता है।
जी। तो जैसे कि गणेश जी ने बताया वाइफ को प्रॉब्लम है।
ये काले काले या नीले नीले धब्बे जो आ रहे हैं, एक बार इनका ब्लड टेस्ट कराइए कि, कि वजह क्या है। सबसे पहली बात है कि इसकी वजह अ, कुछ खास भी हो सकती है और एक अ, ये हो सकता है कि कहीं कहीं कंप्रेशन हो गया हो तो कोई एक ख़ास जगह में आ रहा हो, तो एक बार वजह जान लिए जाए। लेकिन यदि इंटरनल कुछ ऐसी वजह है तो दवाई तो अ, अभी के अभी शुरू की जा सकती है। नोट करिए, सारी वाद्या सौ, सारी वाद्या सौ, दो चम्मच सुबह दो चम्मच शाम खाना खाने के बाद में इनको हरिद्रा खंड 500 मिलीग्राम की मात्रा में सुबह शाम जरूर दीजिए, फर्क पड़ेगा। लेकिन फिर मैं एक बार कह रही हूँ कि डायग्नोसिस होना बहुत ज़रूरी है। ये जगह जगह जो काइमोसिस या ब्लड का थक्का जम रहा है या किस वजह से है, तो कंप्लीट हीमोग्राम जरूरी है।
जी। बिल्कुल, तो बहुत ज़रूरी है पहले टेस्ट कराया जाए ताकि डायग्नोज हो पाए, और साथ में राखी जी ने जो दवाई दी है वो भी आप अपनी वाइफ को दे सकते हैं। अभी प्रोग्राम में वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन आज कॉल फॉर केयर में हम बात कर रहे हैं skin infection के बारे में, और skin infection खास तौर पर इस मौसम में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखें, पर्सनल हाइजीन का ध्यान रखें, अपने जो पर्सनल चीज़ें हैं उन्हें शेयर ना करें, तो भी आप बहुत तरह के इन्फेक्शन से बच सकते हैं। और कौन से प्रिकॉशंस हैं जो हमें लेने चाहिए ताकि हमें skin infection से बचे रहें, ये जानेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। एक्ने, स्कार्स, इस तरह की कुछ प्रॉब्लम होती हैं जो बहुत ही कॉमन होती हैं, बहुत ही आम लगती हैं, लेकिन इसके साथ ही एक्जिमा हो गया या फिर आपको इचिंग होनी शुरू हो गई, आपके पूरे शरीर में अलग-अलग तरह के धाफड़ बन गए हैं, ये कुछ ऐसी सीरियस प्रॉब्लम्स होती हैं जो स्किन के साथ जुड़ी हुई होती हैं। लेकिन प्रॉब्लम चाहे छोटी हो, आम हो या फिर बड़ी और सीरियस हो, बहुत ज़रूरी है सही समय पर उसका इलाज शुरू करा दिया जाए ताकि आपकी ये प्रॉब्लम आगे ना बढ़ पाए और कभी भी आपके ऊपर हावी ना हो पाए।
Skin infection की जैसे हमने बात की, एक्ने, स्कार या फिर और पिंपल्स जो हमें हो जाते हैं, बहुत ही कॉमन सी skin infection है, लेकिन बहुत परेशान करती है ख़ास तौर पर महिलाओं को, लड़कियों को। और मैंने देखा एक आदत होती है उनकी कि ख़ास तौर पर उसे छेड़ती रहती हैं, बार-बार हाथ लगाती हैं, 100 बार कम से कम दिन में मिरर देखती हैं कि ये ठीक हुआ या नहीं हुआ। क्या ये सही तरीका है या फिर तरीका कुछ और है?
शैलजा बहुत अच्छी बात बताई। एक आयुर्वेद के लिए यदि आप साइंस की बात करो तो देखो इसमें सात लेयर होती है। स्किन दिख रही है आपको एक, लेकिन उसकी सेवन लेयर्स कही गई हैं। सबसे पहली अवभासनी होती है। अवभासनी जो इससे आपकी आभा का आभास होता है, यानी आपको जिसको देख के बोलने लगती है अरे मेरी स्किन खराब हो रही है, ये सबसे बाहर की लेयर है। जबकि अंदर की लेयर लोहिता, श्वेता, ताम्रा और जो दूसरी लेयर्स हैं उनके बारे में जानना बेहद ज़रूरी है और ये जानना ज़रूरी है कि हम डीप तक सफाई करते हैं या नहीं।
जी। जी।
यदि मॉडर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखो तो स्ट्रेटम कॉर्नियम जो आपकी आउटर लेयर है उसी के बारे में आप बात कर रहे हो। तो एक बात ध्यान रखो, मौसम कोई भी हो, पसीना निकलना चाहता है निकलने देना चाहिए।
जी।
पसीने को ज़्यादा ब्लॉक करेंगे या आप ऊपर over प्रोटेक्टिव लेयर लगाते रहोगे तो कहीं ना कहीं अंदर सेबेशियस ग्लैंड से लेकर के आपके पोर्स जो है ब्लॉक हो जाएंगे, एक्ने वगैरह की समस्या आ जाएगी।
जी।
तो सबसे पहले साफ सफाई का तो, लेकिन दिन भर चेहरा देखना अच्छी बात है, कोई बा, बुरी बात नहीं है, मैं भी चेहरा देखती हूँ, लेकिन साफ सफाई के टाइम में सुबह शाम की जो साफ है सफाई, खासतौर से शैलजा आपके प्रोफेशन में देखो कितना मेकअप होता है, या अगर मेकअप ऑन है तो रात में क्लीनिंग करना, टोनिंग करना बेहद ज़रूरी है।
जी। हम्म। जी। जी। डीप क्लीनिंग की बहुत ज़रूरी होती है। जी। जी, तो बहुत ज़रूरी है कि डीप क्लीनिंग की जाए, स्किन अंदर तक उसके अंदर गंदगी ना हो, इन्फेक्शन ना हो, इस बात का ध्यान रखा जाए। और ख़ास तौर पर रात को सोने से पहले सभी तरह का मेकअप हटा देना चाहिए, अपनी स्किन को बिल्कुल क्लीन करके सोना चाहिए ताकि वो भी सांस ले पाए। अभी एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी बताइए अनुराधा जी, अपना सवाल पूछिए।
हाँ, good afternoon ma'am.
Good afternoon.
हाँ, मेरा ना फेब में यूट्रस और ओवरी दोनों रिमूव किया गया है।
जी।
तो मेरे उसके बाद से मेरे जोड़ में दर्द शुरू हो गया, उंगली के जोड़ों में, कंधे के जोड़ों में, घुटनों के जोड़ों में। इसके लिए मैं जानना चाहती हूँ।
जी।
और दूसरा ये है कि मैं जानना चाहती हूँ कि कैसे मैं अपना पेट अब एक्सरसाइज शुरू कर सकती हूँ कि नहीं, क्योंकि छः महीने हो गए हैं तो पेट में चर्बी काफ़ी बढ़ गई है, तो उसके लिए पूछना
जी। जी बिल्कुल अनुराधा जी, आपका सवाल समझ गए हैं। यूट्रस ओवरी दोनों रिमूव हो गए हैं इनकी।
अ, जी हाँ, कंप्लीट हिस्टेरेक्टमी के बाद में आपको रेस्ट कहा गया होगा, लेकिन छः महीने हो गए, वॉक आप बिल्कुल कर सकते हो। और जहाँ तक पेट बढ़ने की बात है, जब आप वॉक करोगे और सुबह सोने के उठने के पहले साइकिलिंग कर लोगे बेड पे तो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। And second thing very important, क्योंकि अ, आपको चर्बी भी घटानी है लेकिन एनर्जी लेवल अपना अप रखना है। दो दवाइयाँ नोट कर लीजिए, अश्वगंधा रिष्ट और दशमूला रिष्ट, दोनों के एक एक चम्मच मिला करके सुबह शाम लेंगे। आप ये दवाइयाँ तीन महीने तक कंटिन्यूस लीजिए, आपको ज़रूर फ़र्क पड़ेगा।
चलिए इसी के साथ रिया जी से बात करते हैं जो हमारे साथ जुड़ गई हैं। जी रिया जी बताइए।
Good afternoon ma'am.
Good afternoon.
Ma'am मेरा भाई है, पाँच साल का है, छोटा है और उसे छः महीने की उम्र में उसे पैरों में कुछ स्पॉट्स हो गए थे और उसमें छोटे छोटे दाने हो गए थे और फिर वो दाने तो ठीक हो गए लेकिन उसके स्पॉट्स अभी भी हैं पैरों में उसके।
जी। जी, किस कलर के स्पॉट्स हैं रिया ये?
ब्राउन ब्राउन होते हैं।
हाँ, ब्लैक ब्राउन होंगे और ये स्कार्स होते हैं।
जी। जी।
स्कार्स को मिटाने का सबसे अच्छा आसान उपाय रिया मैं बता रही हूँ, भाई के लिए करना शुरू करो। नारियल के तेल में, नारियल के तेल में कपूर मिला लो और उसको दिन में दो बार ज़रूर लगा दिया करो, धीमे धीमे मिट जाएंगे स्कार।
जी चलिए, तो रिया जी जैसे कि बताया कि आप अपने भाई के लिए नारियल के तेल में कपूर मिलाकर उससे उनकी मसाज कर सकती हैं, उस जगह पे लगा सकती हैं जहाँ पर स्कार हैं, धीरे-धीरे फ़ायदा होगा। अभी शोभा जी हमारे साथ जुड़ गई हैं, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी शोभा जी बताइए। हेलो।
हेलो Doctor साहब नमस्ते।
नमस्कार शोभा जी, बताएं।
Doctor साहब मेरे पेट पे, हाथों पे और अंडर आर्म में सफ़ेद स्पॉट निकल आए हैं।
हम्म।
इसके लिए कोई इलाज बताइए आयुर्वेद में।
जी।
सफ़ेद स्पॉट किस वजह से हैं जानना बेहद ज़रूरी है। सिंपल एक कारण वर्म इन्फेस्टेशन भी हो सकता है, क्लोरीन ज़्यादा वाटर में हो तो उस वजह से भी हो सकता है। आप स्विमिंग करती हो कई बार क्लोरिनेशन ज़्यादा उस पूल में हो तो भी हो सकता है। डोंट वरी, एक दवाई तो अभी फ़िलहाल के फ़िलहाल ले लो, कृमि मुदगर रस एक गोली सुबह, कृमि मुदगर रस एक गोली सुबह एक गोली शाम को, ये आपको लेना है। और साथ ही आप इसके साथ में आप गुड़ुची घनवटी एक गोली सुबह शाम लीजिए, फ़र्क ज़रूर पड़ेगा। लेकिन एक बार कारण अगर पता चल जाता है आपको दिखाने के बाद तो आप हमें कॉल करना ना भूलें।
जी बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है एक बार किसी Doctor की सलाह ले लें ताकि डायग्नोज हो पाए कि आखिर क्या कारण है इन वाइट पैचेस का। अभी एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गई हैं, उनसे जानते हैं उनका सवाल। जी अंजू जी बताइए।
Good afternoon ma'am.
Good afternoon.
Good afternoon doctor Rakhi Mehra.
Very good afternoon Anju, बताएं।
मैम मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि मुझे आइज़ में हैवीनेस रहता है और हेडेक की प्रॉब्लम बताई थी, तो आपने मुझे दवा बताया था सप्तामृत लौ, वो मैंने खाया, मुझे बहुत आराम हुआ, तो क्या मैं इसे कंटिन्यू करूँ?
हम्म।
देखिए, सप्तामृत लौ आँखों के लिए बहुत अच्छी दवाई है। यदि आप कंटिन्यू करती हैं तो आपका आयरन कंटेंट भी बना रहेगा और कोई नुकसान नहीं है। लेकिन जो आँखों की बात होती है तो त्रिफला पाउडर का जो पानी मैंने जिससे आँखें धोने बताई है वो भी कंटिन्यू कर सकती हैं।
जी, तो बहुत ज़रूरी है जैसे कि Dr. Rakhi ने बताया कि उस गोली के कोई नुकसान नहीं है, आयरन रिच टैबलेट है, उसको आप इस्तेमाल में ला सकती हैं। साथ में और भी कुछ उपाय हैं जो आपको करने चाहिए। इसके साथ ही अपने स्किन के लिए एक और काम आपको करना चाहिए, आपको डेली नहाना चाहिए। बहुत ही बेसिक बात है लेकिन बहुत ही इम्पॉर्टेंट। साथ में ये भी ध्यान रखना चाहिए कि जिस सोप का आप इस्तेमाल कर रहे हैं, हो सके तो उसे शेयर ना करें, अपने टाल को शेयर ना करें। ये भी कोशिश करें कि जो बेसिक हाइजीन रूटीन होता है उसको ज़रूर फॉलो करें, स्पेशली फीमेल्स, क्योंकि कुछ कुछ ऐसे स्किन इन्फेक्शंस होते हैं जो ख़ास तौर पर फीमेल्स को ही होते हैं। क्या होते हैं वो स्किन इन्फेक्शन और किस तरीके से उनको ठीक किया जा सकता है, ये हम जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक. आज कॉल फॉर केयर में हम बात कर रहे हैं स्किन इन्फेक्शंस के बारे में। स्किन इन्फेक्शन बहुत ही आम होते हैं और बहुत देखा गया है कि आमतौर पर लोगों को हो भी जाते हैं। कई बार हम इसे डायग्नोज नहीं कर पाते या फिर अवॉइड कर देते हैं, लेकिन जैसे ही आप किसी स्किन इन्फेक्शन को अवॉइड करते हैं वो स्किन इन्फेक्शन आगे बढ़ जाता है और बहुत बड़ी प्रॉब्लम में तब्दील हो सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है जैसे ही आपको पता चले कि स्किन में कुछ अनयूजुअल सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं तो एक बार अपने एक्सपर्ट से ज़रूर सलाह लें। Dr. Rakhi, अगर हमें पता चल गया है कि कोई भी किसी भी तरह के इन्फेक्शन का सिम्टम है, अपने एक्सपर्ट के पास जाने के अलावा क्या कोई ऐसा तरीका हो सकता है जो हम खुद शुरू कर दें? अगर हमें पता चल रहा है कि कोई हमें फंगल इन्फेक्शन है, एक्जिमा या कुछ भी ऐसे है।
चलो किचन की तरफ ले चलती हूँ।
जी।
<laughs> किचन की तरफ से शुरुआत कर देते हैं। भुना हुआ जीरा ले लीजिए, मिश्री ले लीजिए, मिला करके नींबू के रस के साथ शुरू कर दीजिए खाना और Doctor को दिखाने जाइए। ये आपको प्रिवेंशन भी देगा, फर्दर स्प्रेड नहीं हो। सेकंड थिंग आपको मैंने बताया था कि ना ये नीम की पत्ती का नहाने के साथ साथ एक अर्जुन के जो त्वक बोलते हैं हम लोग, स्टेम की बाक होती है, उसके काढ़े से भी यदि नहा लेंगी तो जो स्किन का इन्फेक्शन या आपको स्किन का डिस्कलरेशन, छोटी-छोटी समस्याएं हैं, वो बिल्कुल समस्या हल ही हो जाएगी।
जी।
आपको हो सकता है कि और फर्दर चेकअप के लिए ना जाना पड़े।
जी।
तो ये कुछ उपाय करके यदि Doctor के पास जाते हैं तो सबसे पहली बात है एक चीज़ नोट करके जाना चाहिए कि क्या कोई ऐसी खास वजह है कि इसके कारण एग्रीवेट हो रहा है, क्योंकि कई बार एलर्जी किसी खास वजह से हो और सिंपल सी बात भी आप बताने में ठीक नहीं हो तो फर्दर दूसरे बहुत सारे इन्वेस्टिगेशंस कराने के लिए ज़रूरत पड़ती है।
जी।
और जैसा कि शैलजा ने बताया था कि कुछ एक चीज़ें हैं इन्फेक्शन जो more common in kids children, जैसे इम्पेटिगो है, ये कंटेजियस होता है बच्चों में, छोटे-छोटे काफ़ी बॉयल्स हो गए और वो इन्फेक्टेड होते हैं और एक दूसरे की टॉवल एक दूसरे से टच करने से आ, उसकी चीज़ें इस्तेमाल करने से फैल जाती है।
जी। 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 जी।
इसी तरह औरतों में ख़ासतौर से जब औरतें आती हैं तो वो इंटरनल ऑर्गन्स की सफाई नहीं करती हैं और ख़ासतौर से पेशाब जाने के बाद में क्लीनिंग बहुत ज़रूरी होती है, हेयर का रिमूवल बहुत ज़रूरी होता है। यानी कुल मिला के देखा जाए यदि हम अलर्ट होते हैं तो काफ़ी हद तक समस्याएं हम ही निपटा लेते हैं और प्रूराइटिस वगैरह जो नॉर्मल खुजली वगैरह होती है वो नहीं होती।
बिल्कुल। जी। जी, तो Dr. Rakhi, इसके साथ ही एक और सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है कि क्या सारे इन्फेक्शन कंटेजियस होते हैं या नहीं? लेकिन उससे पहले कुछ एसएमएस हम लोग शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में। पहला एसएमएस है पूनम मिश्रा जी का, जिनकी उम्र है 44 इयर्स और वो बताती हैं कि पिछले 15 साल से उन्हें थायराइड है।
हम्म। हम्म। थायराइड की आप थायरॉक्सिन, आर्टिफिशियल थायरॉक्सिन ले रही होंगी, वो डोज लेते रहें। साथ में एक दवाई और मैं जो बता रही हूँ आपको लीजिए, अग्नितुंडी वटी एक गोली सुबह एक गोली शाम, और चित्रकादि वटी एक गोली सुबह और शाम। ध्यान रहे कि यदि रात की नींद आपकी अच्छी होती है तो थायरॉक्सिन का लेवल भी आपका अच्छा हो जाएगा और आर्टिफिशियल डोज की कम ज़रूरत पड़ेगी।
जी, अगला एसएमएस है अदिति जी का, जिनकी उम्र 26 साल है और बताती हैं कि उनको स्टमक में बहुत पेन रहता है, पॉलीसिस्टिक ओवरी भी है उन्हें और साथ में सूजन भी है, क्या कर सकते हैं?
बिल्कुल दवाई तो लेनी पड़ेगी पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ के लिए। आपको आ, नोट करिएगा, कैशोर गुगुलू की दो गोली सुबह दो गोली शाम, कांचनार गुगुलू के साथ। देखिए दोनों गुगुलू हैं लेकिन नाम अलग है, एक कैशोर है दूसरा कांचनार है। दोनों को दो दो गोली सुबह शाम लेना है और आपको ध्यान रखना है कि ये दवाइयाँ तीन महीने तक कंटिन्यूस लेनी है, फिर ज़रूर बताएं।
जी, अगला एसएमएस है सिम्मी जी का, जिनकी उम्र 30 साल है, बताती हैं बचपन से उन्हें स्वेटिंग की प्रॉब्लम है, खास कर खासकर फीट में और हथेली में बहुत पसीना आता है, क्या कर सकती हैं?
हाँ, यदि बहुत पसीना आता है ये भी एक वजह हो जाती है कि हमारी over एक्टिव जो सेबेशियस ग्लैंड है उनको कैसे हम वो करें। तो इसके लिए जो मैंने कहा था ना, तब यहाँ पे ज़रूरत होती है ब्लॉकेज की। तो आपके लिए फेस के लिए कम से कम ये बहुत ज़रूरी रहेगा कि आप आइस क्यूब्स को अगर फेस में रखें मेकअप के पहले या घर से बाहर जाने के पहले और जब वापस आती हैं क्लीनिंग के बाद में, तो काफ़ी फ़ायदा होता है।
जी।
लेकिन हाथ पैर में जो आ रहा है उसमें आपको ख़ास तौर से तेल का इस्तेमाल कम करना है, ड्राई रखना है, पाउडर लगा सकती हैं। दवाई एक नोट कर लीजिए, वो भी आपको खानी पड़ेगी। खदिरादि वटी एक गोली सुबह एक गोली शाम, सिंपल सी।
जी, एसएमएस है नीशू जी का, जिनकी अ, उन, जिनकी मदर की उम्र है 55 इयर्स और उनके एब्डोमेन में बहुत पेन रहता है, बहुत ज़्यादा गैस्ट्रिक प्रॉब्लम रहती है।
फाइव इयर्स की है, फिफ्टी फाइव इयर्स के।
55 इयर्स है उनकी मदर की एज।
ओके, कॉन्स्टिपेशन ज़्यादा होता होगा, दवाई नोट करें, त्रिफला पाउडर रात में सोने के पहले गर्म पानी के साथ दो चम्मच ज़रूर खाएँ और ध्यान रखें कि खाना खाने के पहले यदि अदरक का रस और नींबू का रस मिला कर के खाते हैं तो आपको जो अफारा होता है, पेट फूलता है, वो भी ना होगा।
जी। अड़तीस साल की है रिया जी, बताती हैं कि शुगर और थायराइड दोनों हैं, शुगर फास्टिंग हमेशा उनका बढ़ा हुआ रहता है और उसे कंट्रोल कैसे किया जाए ये जानना चाहती हैं।
शुगर के लिए diet control is very essential. Beside that आपकी जो ड्रग चल रही है वो भी आपको खाना बेहद ज़रूरी है। कई बार लालच में आप लोग जो है पीले फ्रूट्स खा लेते हो, मीठे फ्रूट्स खा लेते हो। फ्रूट्स खाना है तो जामुन खाइए, अमरूद खाइए, इस तरह के द, लेकिन दवाई तो कंटिन्यू करनी पड़ेगी।
जी, तो आपने बताया है कि कुछ तरीके हैं, कुछ आपको सॉल्यूशंस हैं, वो करने चाहिए या वो आप कर सकते हैं अगर सही तरीके की दवाई का इस्तेमाल करें, सही रूटीन को फॉलो करें। आखिर में बहुत जल्दी में, बहुत संक्षिप्त में आपका रामबाण इलाज, वो रामबाण टिप ज़रूर जानना चाहूँगी।
छोटे से शुरुआत करते हैं, रामबाण इलाज यदि लेना है, खुजली कहीं पे भी हो रही हो, सीजनल आ गई हो, नींबू का रस ज़रूर एक बार दिन में पीना चाहिए, ये ध्यान रखें इम्यूनिटी और स्किन के टेक्सचर को ग्लो अप देने के लिए। सेकंड थिंग, साबुन का इस्तेमाल कम से कम करें और नींबू का छिलका जो हो गया, यदि खुजली कहीं हो रही है, छोटी मोटी चीज़ें हैं तो उसको रगड़ लीजिए, खुजली भी गायब हो जाएगी, स्किन भी चमक उठेगी।
जी।
लेकिन ध्यान रहे कि इस नींबू का कुछ भी लगाने के बाद सनलाइट में मत जाइए, वरना ब्लैकिश हो जाएगा और आप बोलेंगे ये क्या हुआ।
जी। जी।
तो एक बात और बताऊं, क्योंकि गणेश चतुर्थी आ रही है, मैं सभी को शुभकामना देते हुए ये जरूर बताऊंगी कि एक साइंटिफिक एविडेंस ये भी मिला है कि कहीं गणेश जी जो आ, पार्वती जी के मैल से तैयार हुए हैं, त्वचा के मैल से, तो ये कहीं ना कहीं हमारी आ, ये डोज एक अनुसंधान हुआ है कि कहीं ये प्लूरीपोटेंट सेल्स के स्टेम सेल्स का जो मॉडिफिकेशन है उससे तो नहीं तैयार हुए।
जी। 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 जी।
तो यानी एक सूत्र रूप में कहूँगी कि स्किन के सेल में डिजनरेशन भी है, रीजनरेशन भी है, ये आप पे है कि किस तरह रीजनरेट करें।
जी, राखी जी। जी। तो राखी जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, आपने इतना वक्त दिया, बहुत-बहुत शुक्रिया उसके लिए।
ओम नमो धन्वंतराय।